यस सर और सर ये पूछ रहा था मैं कि जैसे लास्ट कुछ पेपर में ऐसा रहता था कि हम विद करंट अफेयर ये Predict कर सकते हैं कि यहाँ यहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं। सर ऐसा कुछ Current Affairs हम इस बार पढ़ सकते हैं?
देखो, Predict करने का सीधा सा मतलब ये है ना और कि आ, मैं मतलब कि मैंने जितनी बार CDS निकाले फिर बनाना बनाना स्टार्ट किया तो एक अंदर से सिक्स सेंस टाइप का डेवलप हो गया कि भाई ये Current Affair इंपॉर्टेंट है ना, समझ में आ जाता है कि भाई महीने में अगर डेढ़ सौ Current Affairs है तो डेढ़ सौ में से सत्तर पचहत्तर Current Affairs है, ये हमारे यूपीएससी में आ सकते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि उसके बाहर भी यूपीएससी पूछ लेती है, लेकिन एक सिक्स सेंस टाइप का है जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैं ये Claim करूँ कि भाई ये ढाई सौ Current Affairs है इनमें से ही आएगा, तो वो गलत हो, ठीक है। तो भाई यूपीएससी का मूड कभी भी चेंज हो जाता है, यूपीएससी कभी भी चीज़ें बदल सकती है, कभी कुछ भी कर सकती है। हम प्रीवियस ट्रेंड के हिसाब से चीज़ों को प्रोजेक्ट कर सकते हैं। मैं Predict नहीं कर सकता कि भाई मेरे कोर्स में से इतना सवाल आएगा या फिर मेरे Current Affairs में से इतना क्वेश्चंस आएंगे। मैंने अभी तक के प्रीवियस जो पैटर्न को देखा है, मैंने जो कंटेम्प्रेरी आपके एग्जाम्स आ जाते हैं, मैंने उनको एनालाइज किया है। उनको एनालाइज करने के बाद मैं कह सकता हूँ कि भाई हाँ, हमारा जो कोर्स है वो यूपीएससी CDS के हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। लेकिन अगर मान लीजिए यूपीएससी का टोटली मूड बदल जाता है, वो कुछ खतरनाक ही दे देती है, तो then उस बेसिस पर कुछ नहीं कर सकते, बिलीव मी, है ना। मैं आपको फॉल्स Claim नहीं करूंगा, मैं फॉल्स Predict नहीं करूंगा कि नहीं भाई यही डेढ़ सौ चीज़ें पढ़ लो, यही ढाई सौ चीज़ें पढ़ लो, यही कर लो तो इसी में से आएगा, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा। आता है भाई, आता है, <laughs> ठीक है। जो क्लेम्स किए जाते हैं बोगस क्लेम्स होते हैं, Claim से बाहर भी चीज़ें आती हैं, सीधी सी बात है। ऐसा या, या तो फिर आपका यूपीएससी में कोई इंटरनल सोर्स हो जो आपको पेपर लीक कर रहा हो, then that is a totally different thing. Otherwise teachers आपके पास ट्रेंड्स को देखते हुए preparation करवाते हैं, फ्यूचर के बारे में किसी को नहीं पता होता है ना। तो मैं आपको अगर 75 Current Affairs महीने के दूंगा तो मेरा मेरी तो देखो मेरी कोशिश तो यही रहेगी ना कि भाई मैं जितना पढ़ा रहा हूँ उसमें से मैक्सिमम पेपर में आए, ताकि मैं ये Claim कर सकूँ कि भाई मैं कितने इफेक्टिव तरीके से पढ़ा रहा हूँ। जैसे मैं कल कर रहा था कि भाई देखो यार मैंने लेवल अप इस तरीके का पढ़ाया है कि प्रीलिम्स में से भी क्वेश्चन हमारी क्लास में से डायरेक्ट आ रहा है, है ना। तो वो चीज़ मैं कर सकता हूँ। लेकिन मैं ये Claim करूँ कि भाई नहीं यार तुम सिर्फ Defense Ustaad की Current Affairs मंथली मैगजीन पढ़ो तो उसमें से क्वेश्चन आए, मैं सीधी सी बात ये बोलूंगा कि यार फिफ्टी परसेंट आए थे पिछली बार, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आए थे। आप पढ़िए इनको अच्छे से पढ़िए, आठ आठ दस बार रिविजन लगाइए तो आप काफ़ी अच्छे से Current Affairs कर सकते हैं। लेकिन साइमल्टेनियसली आप मल्टीपल सोर्सेज या दूसरे सोर्सेज जो आपको सही लगते हैं आप उनको भी रेफर कर सकते हैं। लेकिन आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करोगे, मेरी Current Affairs की मंथली मैगजीन करोगे तो फिर इतना इतना भाई अभी तक का हमारा रिकॉर्ड रहा है उसके बेसिस पे आप काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। ट्रस्ट आपका टाइम, आपके पास टाइम कितना है, आपके पास आ, किस तरह की कन्वीनियंस है, उसके बेसिस पे आप मल्टीपल सोर्सेज को रेफर कर सकते हो। लेकिन मल्टीपल सोर्सेज को रेफर करने का भी एक ड्रॉबैक ये होता है कि भाई आप कंफ्यूज हो जाते हैं। मल्टीपल सोर्सेज हमारे सामने होते हैं, इन्फॉर्मेशन का बॉम्बार्डमेंट होता है, तो हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई क्या करें क्या ना करें, ये चीज़ हमारे सामने आ जाती है, ठीक है। तो stick to one और टू सोर्सेज ऑन। और अगर मेरी साइड में आए हो तो फिर अभी सिर्फ मेरे ऊपर भरोसा करो, बिलीव मी क्वेश्चंस वहीं से आएंगे जहां से हम लोग पढ़ेंगे, मोस्टली क्वेश्चंस वहीं से आएंगे।